जो सच होता है ना, बहुत लेट समझ आता है, झूठ पर दुनिया चल रही होती है। सच्चाई यही है कि आपके पास आपके डॉक्यूमेंट्स को ऑथेंटिक करने का कोई प्रूफ नहीं है। दोस्तों, हमारे एक सब्सक्राइबर ने हमसे क्वेश्चन पूछा कि सर, जब भी कभी किसी भी तरह से प्रॉब्लम होती है, कोई भी केस रजिस्टर होता है स्टूडेंट्स के अगेंस्ट, कंसल्टेंट एजेंट के अगेंस्ट या University के अगेंस्ट भी हम बात मान लें, चलो ठीक है, समझ सकते हैं उस चीज़ को, University के अगेंस्ट या किसी भी एक्स वाई जेड किसी इंसान के अगेंस्ट, नौकरी कर रहा था, नौकरी के लिए अप्लाई किया था या चाहता था अगला कोई कोर्स करना या रजिस्ट्रेशन कराने के लिए गया था, जैसी कंप्लेंट दर्ज होती है तो कंप्लेंट दर्ज होने के बाद में University उस घेरे में क्यों नहीं आती है? मतलब कि University के ऊपर एक्शन क्यों नहीं होता है या University के ऊपर उस चीज का ट्रायल चालू क्यों नहीं होता है? दोस्तों, ये बहुत ही समझने वाली बात है जो हम लगातार अपनी कई सारी वीडियोस में आपको समझाते आ रहे हैं, बोलते आ रहे हैं और हमेशा बोलते भी हैं। ये काफी कुछ आपको आज समझने को मिलेगा हमारी इस वीडियो के माध्यम से कि क्यों University बच जाती है और क्यों आप लोग फंस जाते हो। ये सब रीजन सिर्फ एक ही है, आप लोगों की गलतियों की वजह से, जो आप गलती करते आए हो। उसके बारे में बताऊंगा बहुत कुछ अपनी इस वीडियो में। दोस्तों, बने रहिए हमारी इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है university india। मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा। जैसा आप सभी जानते हैं, हम देश विदेश की यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, उनके कोर्सेज को एक्सप्लोर एंड रिव्यू करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाहते हैं। दोस्तों, कई सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं हमारे देश में, खास करके जितनी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ होती हैं वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज स्कैम में आ जाती हैं या फर्जीवाड़ा चल रहा होता है या प्रॉब्लम चल रही होती हैं। थोड़ी देर के लिए वो चीज़ सामने हाईलाइट होती है, पर देखते हो हफ्ते दस दिन के बाद वो चीज़ शांत हो जाती हैं। या कहीं पर कुछ भी हुआ, एफ I R दर्ज हो गई, University का नाम भी आ गया, बट आप एक महीने के बाद देखोगे तो नाम खत्म हो जाता है, सिर्फ वही इंसान जो एक्यूज था, जो उस चीज़ के अंदर अरेस्ट हुआ था, वही Jail जाता है। ये सब होता क्यों है? इन सब के पीछे बहुत बड़ा एक रीजन है। दोस्तों देखिए, जब कोई इंसान क्राइम करता है ना, तो उससे पहले निकलने के रास्ते ढूंढ रहा होता है और जिन लोगों को कानून का ज्ञान है उनको ज़्यादा पता होता है कैसे निकलेंगे। दोस्तों, कोई भी University जब आपको Degree देती है बैकडेट के तरीके से, बैकडोर से देती है, सेटिंग से, जुगाड़ जो हम वर्ड हमेशा यूज़ करते हैं, किसी भी जुगाड़ से देती है, तो वो कभी भी आपको ऐसे एविडेंस नहीं देती है जिन एविडेंस को लेकर आप University को कटघरे में खड़ा कर सको। और जिन University ने ऐसे एविडेंस दिए हैं तो लाइव एग्जाम्पल है, वो University फंसी भी है। माना भारती UNIVERSITY ने verification दी थी सामने वाले को और फिर वो मना नहीं कर पाई। ऐसे बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ है, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। आपके पास स्ट्रॉन्ग verification एक बार आ गई तो University मना नहीं कर पाएगी, जवाब देना भारी पड़ जाता है University के लिए। अब University करती क्या है, मान लीजिए किसी भी स्टूडेंट ने कोई भी जॉब के लिए अप्लाई किया, बाद में पता चला कि वो गवर्नमेंट के लिए verification गई, verification नेगेटिव वहां से होकर आ गई। पता चला स्टूडेंट से पूछा गया डॉक्यूमेंट कैसे है, उसने बोला मैंने इस कंसल्टेंट से लिए, कंसल्टेंट को पकड़ा गया, कंसल्टेंट ने बोला मैंने इस University से लिए। जब University पहुंचे तो University ने ऐसा कोई भी प्रूफ, कोई भी एविडेंस उस कंसल्टेंट को दिया ही नहीं था जिससे कि University कहीं भी शक के घेरे में आए या फिर University को भी पार्टी बनाया जा सके।
University बिल्कुल साफ निकल जाती है। University सिर्फ एक ही बात बोलती है कि हमारा इससे कोई संबंध नहीं है, कोई लिंक नहीं है, हमने कभी मार्कशीट इशू नहीं करी, स्टूडेंट कभी हमारे पास आया नहीं, अगर आया है तो प्रूफ दिखाओ, वो प्रूफ आपके पास होते नहीं है। अब दोस्तों हम जो बार बार लगातार देखो, अच्छी चीज़ें थोड़ी लेट समझ आती हैं, जो सच होता है ना बहुत लेट समझ आता है, झूठ पर दुनिया चल रही होती है। सच्चाई यही है कि आपके पास आपके डॉक्यूमेंट्स को ऑथेंटिक करने का कोई प्रूफ नहीं है। आप दिखाओगे कि देखो सर मैं Degree निकाल कर लेकर गया था, वो Degree मना कर देंगे। आपने बोला सर माइग्रेशन लेकर गया था, मना कर देंगे। सर verification लेटर भी आपने दिया था, वो भी मना कर देंगे। मैंने तो यहाँ तक देखा है कि जब एफआईआर लॉन्च हुई, जब सामने वाले ने बोला कि सर देखिए ये Degree आपकी University से ही एनवेलप में मेरे घर आई थी, University ने मना कर दिया कि हमने नहीं भेजी, किसने भेजी आप उससे कॉन्टेक्ट कीजिए, हमारी University ने ये इशू ही नहीं करी। उसके अंदर एक सॉल्यूशन था, हमने भी उसके ऊपर एक्शन लिया कि हमने फटाफट से उन डॉक्यूमेंट्स को फॉरेंसिक पे भिजवाया। फॉरेंसिक पे जाएंगे, डिटेल अपने आप आ जाएगी, University में कौन से पेपर्स यूज होते हैं, क्या इनकी यूज होती है और उसके ऊपर क्या इनकी यूज थी, सब कुछ सामने आ जाएगा, क्लियर हो जाएगा सब चीज़ों के लिए। बट ये प्रक्रिया बहुत लंबी है। उसके पहले तो जो एक्यूज है जिसको अरेस्ट किया वो Jail भी चला जाएगा, दो तीन चार महीने Jail काट के आएगा, वापस आएगा, उसके बाद कुछ सही हो भी गया तो कोई फायदा नहीं है। दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले अपने आप को सेव करना है, University सेफ हो जाएगी। University को सिर्फ इतना ही बोलना है कि हमारा इन डॉक्यूमेंट से कोई किस तरह का लेना देना नहीं है, स्टूडेंट्स को हम नहीं जानते हैं, हमारे पास कभी कोई पेमेंट अकाउंट में नहीं आई, और पेमेंट अकाउंट में भी आपने डाली हो तो भी University किस ना किस तरीके से उसके ऊपर एक्सक्यूज दे देगी कि ये हमें नहीं पता क्या हमने इसके अगेंस्ट रसीद काट के दी है। बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं दोस्तों, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, आप इन चीज़ों को डिटेल में समझो। हम हमेशा हमारी गाड़ी आरटीआई पे इसीलिए अटकती है क्योंकि आरटीआई आपने लगाई, University ने आपको रिप्लाई किया, तो कहीं ना कहीं एक सरकारी वे में उन चीज़ों का आदान प्रदान हुआ है, मतलब कि process फॉलो हुआ है। आप वो कर लोगे तो अच्छा रहेगा आपके लिए, बाकी तो खैर भगवान ही आपके लिए रखवाला है कि अगर आपने गलत किया तो आप कैसे बचोगे। बट जो क्वेश्चन हमारे पास आया था कि University कैसे बच जाती हैं, वो यही तरीका है दोस्तों। कभी नहीं बचोगे आप, कभी नहीं बचेगा आपका कंसल्टेंट, आप दोनों तो फंसोगे ही फंसोगे, आप Jail जाओगे ही जाओगे, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया है चीटिंग फॉर्जरी किस तरह से केस बनते हैं। पर यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस अक्सर बच जाते हैं। कई सारी University पहले भी फ्रॉड कर चुके हैं स्टूडेंट्स के साथ में, verification देने से मना कर चुके हैं। कई लोग अब मना कर देंगे आने वाले वक्त में, वो आप देखते जाइए, हमारी वीडियोस को सिर्फ आप देखते रहेंगे, काफ़ी इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी, क्या नहीं करना है और क्या करना है, कैसे प्रिकॉशंस लेने हैं, क्योंकि हम आपके साथ हमेशा हैं, आपके साथ हमेशा खड़े हैं। जब भी आपको कोई परेशानी है आप हमें कॉल कीजिए, Whatsapp कीजिए, कमेंट कीजिए, हम आपकी मदद जरूर करेंगे। पर दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो आप हमसे क्वेश्चन पूछते हैं वो सेंसिबल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि पूरा आपने ऐसे लिखकर हमें भेज दिया और आप बोलते सर इसका आंसर दीजिए। दोस्तों इतना चीज़ों को पढ़ने का टाइम नहीं होता है। आप छोटा सा एक दो लाइन में अगर मैसेज लिख के भेजोगे सर मुझे ये प्रॉब्लम है, उसका सॉल्यूशन हम आसानी से दे पाएंगे। हमें लगेगा प्रॉब्लम बड़ी है तो हम खुद आपको कॉल करेंगे। और मैंने आपको हमेशा बताया है कि अगर ज़रूरत फील होगी हम आपके साथ आपकी University आपके कॉलेज तक चलेंगे। अगर हम खड़े होंगे वहां पर तो शायद आपकी चीज़ों का सॉल्यूशन आसानी से हो सकता है, आपकी चीज़ों का निपटारा आसानी से हो सकता है। दोस्तों आपको कोई भी किसी भी तरह की परेशानी या समस्या है आप हमसे कॉन्टैक्ट करें। और दोस्तों वैसे तो आपने बहुत कुछ जाना होगा आज के इस वीडियो के माध्यम से, आप हमारी वीडियोस को यूं ही देखते रहिए, अपने आप को जानकार बनाते रहिए, अपने जो आपके एजुकेशन से रिलेटेड अधिकार हैं उनको समझिए, क्या गलती बिल्कुल नहीं करनी है उससे आपको अवेयर रहना है। दोस्तों अच्छा लगा आज का वीडियो, हमारे चैनल अभी सब्सक्राइब कर दें, साथ में लगा बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि इसी तरह के एजुकेशनल वीडियोज आप तक पहुंच सके सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त, धन्यवाद हमारी वीडियो के साथ बने रहने के लिए।